चोट खाकर ही कोई व्यक्ति महान होता है, चोट खाकर ही कोई व्यक्ति महान होता है, चोट खाकर ही पत्थर मंदिर में बैठा भगवान होता है, चोट खाकर ही पत्थर मंदिर में बैठा भगवान होता है। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कैसे हैं दोस्तों आप सब लोग और कैसे चल रही है आप सबों की cg tet की तैयारी? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे और जो भी समय हम लोगों को मिला है इसका आप सभी बच्चे सम, सही तरीके से सदुपयोग करते हुए अपनी तैयारी को एक नया मुकाम देने की कोशिश कर रहे होंगे। चलिए, तो इसी कड़ी में हम लोग आज अपने इंग्लिश के दूसरे वीडियो सेशन के माध्यम से और भी बहुत कुछ नया सीखने का प्रयास करते हैं, ताकि अपने cg tet में इनमें से कुछ भी या इस टाइप का कुछ भी क्वेश्चन आए तो हम में से किसी से कुछ भी छूटने न पाए, कुछ भी गलत होने न पाए और हम लोग अपनी सिलेक्शन तय करवा के आ सकें। ठीक है, चलिए तो आज हम लोग चलते हैं यहाँ से आगे और अब ये रहा आपका पहला क्वेश्चन। देखते हैं हम लोगों को क्या कुछ सीखने को मिलता है इस क्वेश्चन में। जरा आप ध्यान से पढ़िए क्वेश्चन के इंस्ट्रक्शन को। What kind of adjectives are used in the following sentence? इस सेंटेंस में यहाँ जो सेंटेंस आपको दिया गया, a live ass is better than a dead lion, ठीक है, इस सेंटेंस में आपसे पूछा गया कि किस प्रकार का एडजेक्टिव यूज किया गया है, ये आपको बताना है। ठीक है, अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे। अब यहाँ पे ये जो डिस्क्रिप्टिव वर्ड आपको दिखाई दे रहा है, ये डिस्क्रिप्टिव आपको यहाँ पे समझ में नहीं आता है। हम में से बहुत सारे लोगों को यहाँ पे कंफ्यूजन होता है, सर ये डिस्क्रिप्टिव क्या होता है, ये समझ में नहीं आता। ये देखिए क्वालिटी आपको समझ में आता है, क्वालिटी में ही हम लोग क्या पढ़ते हैं, डिग्री पढ़ते हैं। आपने बचपन से पढ़ा होगा गुड, बेटर, बेस्ट। ये क्या था? ये था एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी। क्या था? एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी था, जिसमें हम लोग डिग्री पढ़ते हैं, positive degree, comparative degree and superlative degree. ठीक है, चलिए इसके आगे बढ़ते हैं। ये क्वांटिटी, क्वांटिटी क्या करता है भाई? तो ये मात्रा को बताता है। किसको बताता है? ये मात्रा को बताता है, जैसे ऑल, सम, लिटिल, फ्यू। बात समझ में आई? All, some, little and few. बात समझ में आ रही है? ये मात्रा को बताता है। यहाँ से आगे बढ़ते हैं, ये इंडिफरेंट क्या होता है भाई? तो ये इंडिफरेंट ऐसा वर्ड होता है जिसके यूज करने से किसी भी डिफरेंट चीज का बोध नहीं होता। जैसे अभी थोड़ी देर पहले हमने इसमें ऑल का एग्जाम्पल दिया और वही ऑल यहाँ भी यूज किया जाता है। ठीक है, ऑल का, या कोई ऐसा वर्ड हो जिसमें वन या बॉडी लगा हो, तो ये सब के सब काम करते हैं इंडिफरेंट का। ठीक है, बात समझ में आ गई। अब ये डिस्क्रिप्टिव क्या होता है? जैसे आप ध्यान दीजिए, आप क्या प्रॉपर एडजेक्टिव जानते हैं, क्या आप कॉमन एडजेक्टिव जानते हैं? यहाँ पे देखिए हम में से बहुत सारे लोगों को दिक्कत जाती है, क्योंकि हम लोग जो भी सोर्स यूज करते हैं, कोई भी बुक यूज करते हैं आप, उस बुक में जितने भी आपको टाइप्स दिए होते हैं, हम लोग बस वही काम करते हैं कि बुक उठाए या कोई भी सोर्स उठाए, उसमें जो भी चीज़ें दी गई है उसको रट्टा मार लीजिए, रट्टा मार के आगे बढ़ जाइए। जरा ध्यान दीजिए, हम आपको यहाँ पे कुछ सिखाने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे ये देखिए, ये इंडिया, ये इंडिया क्या है भाई? तो ये प्रॉपर नाउन है, हाँ या ना। इस इंडिया यानी कि ये जो प्रॉपर नाउन है, प्रॉपर नाउन से बनने वाले एडजेक्टिव को हम लोग कहते हैं प्रॉपर एडजेक्टिव। तो इंडिया से क्या बन जाता है? इंडिया से बन जाता है ये आपका इंडियन, ठीक है, बात समझ में आई। जैसे नेपाल से नेपाली, बांग्लादेश से बांग्लादेशी, पाकिस्तान पाकिस्तानी, अमेरिका से अमेरिकन, ठीक है। लेकिन कुछ जगहों पे ऐसा नहीं बनता, जैसे रसिया से रसियन, यूक्रेन से यूक्रेनियन वगैरह वगैरह, ठीक है। लेकिन जैसे ब्रिटेन का कोई नागरिक हो तो उसके लिए क्या यूज़ करते हैं भाई? तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं द इंग्लिश। द इंग्लिश मतलब जो इंग्लैंड का रहने वाला है उसको कहते हैं द इंग्लिश. बात समझ में आ गई। इस तरीके से कुछ वर्ड होते हैं। अब आइए कॉमन नाउन, जैसे ध्यान दीजिए यहाँ पे कॉमन नाउन क्या है भाई? तो ये डॉक्टर क्या होता है? ये डॉक्टर होता है हमारा कॉमन नाउन। क्या होता है? होता है हमारा कॉमन नाउन। विलेज क्या होता है? तो विलेज होता है हमारा कॉमन नाउन। अब ये बातें तो आपको क्लियर होनी ही चाहिए, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिए, इसी से हम लोग बनाते हैं यहाँ पे एक वर्ड, विलेज डॉक्टर। क्या लिख रहे हैं? Village doctor, village doctor. अब देखिए डॉक्टर साहब क्या है? तो ये नाउन है। अब ये विलेज जो था नाउन के पहले आ गया, नाउन के पहले क्या आता है? तो नाउन के पहले आता है एडजेक्टिव। नाउन के पहले क्या आता है? एडजेक्टिव आता है। अब ये जो विलेज था, ये विलेज क्या हो गया? ये हो गया आपका कॉमन एडजेक्टिव। क्या हो गया? ये हो गया यहाँ पे कॉमन एडजेक्टिव। बात समझ में आ रही है दोस्तों? ठीक है, बात समझ में आ रही है। इसको क्या कहेंगे? अब इसी को हम कहेंगे कॉमन एडजेक्टिव। ठीक इसी तरीके से और भी बहुत सारे एडजेक्टिव्स होते हैं जिसकी चर्चा हम लोग अपने एज पर यूजुअल क्लास में करेंगे, ठीक है। अब अभी हम लोग यहाँ जी रहे थे, यहाँ पे आइए देखें कि ये डिस्क्रिप्टिव क्या है। तो ऐसा कोई भी वर्ड जो किसी नाउन के पहले आके उसको डिस्क्राइब करे, क्या करे? उसको डिस्क्राइब करे, उसके बारे में कुछ आपको इन्फॉर्मेशन दे। जैसे ताजमहल का हम लोग वर्णन करते हैं, ठीक है भाई, इस प्रकार का उसका डिस्क्रिप्शन है, इतना सुंदर है, यहाँ पे इतने पिलर्स हैं, यहाँ पे इतने ये हैं, वो हैं, वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये क्या है, इस तरीके से हम लोग उसका डिस्क्रिप्शन करते हैं। तो इन द सेम वे ऐसा कोई भी वर्ड जो नाउन के पहले आए और नाउन के पहले आके उस नाउन के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दे, उसको क्या कहते हैं? एडजेक्टिव कहते हैं। लेकिन वो यदि उसको डिस्क्राइब करने का प्रयास करे तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? उसी को हम लोग कहेंगे डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव। क्या कहेंगे? डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव कहेंगे। यहाँ पे आ जाइए, ये एस क्या है? तो ये जो एस है ये है हमारा नाउन। अब नाउन को ये क्वालिफाई कर रहा है, नाउन के पहले लिखा है, इसलिए ये लाइव क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा एडजेक्टिव। और चूंकि ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे रहा है, कैसा है भाई? तो जीवित है, ठीक है, उसके बारे में डिस्क्रिप्शन दे रहा है, तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे? इसी को हम लोग कहेंगे डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव। क्या कहेंगे? इसको हम लोग कहेंगे डिस्क्रिप्टिव एडजेक्टिव, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following has been misspelled. मतलब आपको क्या करना है कि यहाँ पे जो भी ये वर्ड आपको दिखाई दे रहे हैं इनमें से उस वर्ड को आपको फाइंड करना है जिसका स्पेलिंग गलत है, जिसका स्पेलिंग क्या है, गलत है। आइए ये देखिए डेसीडुअस। अब ये डेसीडुअस क्या होता है भाई? डेसीडुअस ऐसे पे, अ, मतलब इसका यूज किया जाता है ट्री के लिए। किसका यूज, किसके लिए यूज करते हैं? तो इसका यूज करते हैं हम लोग ट्री के लिए। अब ये कौन सा अलग सा ट्री होता है भाई? आमतौर पे हमारे आपके आसपास जितने भी पेड़ होते हैं सब डेसीडुअस है। अब डेसीडुअस का मतलब क्या होता है? डेसीडुअस का मतलब होता है ऐसा कोई भी पेड़ जो पतझड़ में, जो वसंत ऋतु में अपने पत्ते फेल कर देता है, मतलब अपने पुराने पत्तों को गिरा देता है और फिर उसमें नए पत्ते उगते हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम ट्री जितने भी होते हैं, मैक्सिमम ट्री जो होता है हमारे आपके आसपास वो सब इसी नेचर के होते हैं, ठीक है। तो ऐसे सभी ट्री को हम लोग क्या कहेंगे? ऐसे सभी ट्री को हम लोग कहेंगे डेसीडुअस, ठीक है। अब ये एंट्रेंस क्या होता है भाई? तो प्रवेश, जैसे आप एंट्रेंस एग्जाम देते हैं, ठीक है। अब ये देखिए गवर्नेंस, गवर्नेंस का स्पेलिंग जरा देखिए, एन ए एन सी ई होता है, G O V E R N A N C E. यहाँ पे ये जो ई लिखा है इसके स्थान पे हमें क्या लिखना होगा? ए लिखना होगा, तो ये करेक्ट हो जाएगा। तो इनकरेक्ट स्पेलिंग इसका था। अब ये एम्बिगुअस, एम्बिगुअस क्या होता है? महत्वाकांक्षी। क्या होता है? इसका मीनिंग होता है महत्वाकांक्षी। क्या होता है? महत्वाकांक्षी होता है, महत्वाकांक्षी। या दूसरा इसका मीनिंग होता है नॉट क्लियर. दूसरा मीनिंग क्या होता है? नॉट क्लियर, अस्पष्ट। इसको हिंदी में क्या कहेंगे? इसी को हम लोग कहेंगे अस्पष्ट कहेंगे, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब इस क्वेश्चन का हमारा आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। क्या बना? Option number three. नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चले। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, ये देखिए अटेनुएट। अटेनुएट इसमें क्या करना है आपको? सिनोनिम्स देना है, ठीक है। अर्थात समान मीनिंग वाला वर्ड आपको बताना है, पर्यायवाची शब्द आपको बताना है, सिनोनिम्स आपको बताना है, सेम या सिमिलर मीनिंग वाले वर्ड आपको बताने हैं। अब ये देखिए ये अटेनुएट, ये क्या होता है? ये होता है टू मेक समथिंग वीक। क्या होता है? टू मेक समथिंग वीक, मतलब कह सकते हैं कमजोर, कमजोर करना या बनाना, कमजोर करना या बनाना, कमजोर करना या, या बनाना, कमजोर करना या बनाना, ये इसका मीनिंग होता है, ठीक है। अब रिपेंट क्या होता है भाई? अफसोस करना, पश्चाताप करना, अफसोस करना, पश्चाताप करना। मेक थिन क्या होता है? पतला बनाना। डिवाइड क्या होता है? बांटना। फोर्स क्या होता है? बल होता है, ठीक है। फोर्स का मतलब बल होता है, सेना मत समझ लीजिएगा, ठीक है। फोर्स जैसे आप बचपन में पढ़े थे कि चार न्यूटन का एक फोर्स अप्लाई किया गया, तो ये वही फोर्स है, ठीक है। चलिए ताकत, अब आ जाइए इसका सेम मीनिंग हम यदि बनाना चाहें तो मेक थिन मतलब पतला बनाना, तो ये हो जाएगा हमारा सिनोनिम्स। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा हमारा इस क्वेश्चन नंबर थ्री का सिनोनिम्स ऑप्शन नंबर टू बना, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। अब ये जो अगला क्वेश्चन है आपका, ये कंजक्शन का क्वेश्चन है। किसका है? ये कंजक्शन का क्वेश्चन है। आइए इसके कॉन्सेप्ट को पहले सीखते हैं हम लोग।
ध्यान दीजिएगा यहाँ पे, यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको सीखने के लिए क्या है सीखना भाई, तो इसमें सीखना है कि ये जो नो सुनर होता है और इसी के समकक्ष आप देखेंगे ये हार्डली होता है, यहाँ पे ये स्कैर्सली होता है, ठीक है। तो नो सुनर का जो पार्टनर होता है, ये पार्टनर होता है आपका देन, क्या होता है, ये देन होता है। और ये जो हार्डली स्कैर्सली है, इन दोनों का पार्टनर होता है वेन, क्या होता है, वेन होता है। अब इनसे क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, तो जहां कहीं भी आपको नो सुनर दिखाई दे आप तुरंत आगे बढ़िए और आगे जाके चेक कीजिए उसका राइट पार्टनर देन लिखा है अथवा नहीं। यदि राइट पार्टनर देन लिखा है तो वो सही है, और यदि वहाँ पे राइट पार्टनर के रूप में देन का प्रयोग नहीं किया गया है बल्कि देन के स्थान पे वेन का प्रयोग कर लिया जाए, बट का प्रयोग कर लिया जाए, एंड का अथवा अन्य किसी भी दूसरे शब्द का प्रयोग कर लिया जाए तो वो एरर होगा, उसे हमें परिवर्तित करना होगा, उसके स्थान पे हमें लिखना होगा देन। क्या लिखना होगा, हम लोगों को लिखना होगा देन, ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब यदि आपको हार्डली स्कैर्सली दिखाई दे और इसके साथ राइट पार्टनर के रूप में वेन का प्रयोग किया गया हो तब तो सही है। यदि वेन का प्रयोग नहीं किया गया हो, यहाँ पे देन का प्रयोग हो, देन का प्रयोग हो या अन्य किसी शब्द का प्रयोग किया गया हो तो वो गलत होगा, उसके स्थान पे हमें लिखना होगा वेन, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, एक और एरर इसमें पूछा जाता है। अगला एरर क्या है भाई, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या पूछा जाता है, इन तीनों के तुरंत बाद, इन तीनों के तुरंत बाद आप देखेंगे यहाँ पे कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब होगा, यहाँ पे कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब आता है, इसके बाद यहाँ आता है सब्जेक्ट। कब? जब इनका प्रयोग, इन तीनों में से किसी का प्रयोग किसी भी सेंटेंस के बिगिनिंग में, आरंभ में किया गया हो, कोई भी वाक्य इन तीनों में से किसी से शुरू हो रहा हो, तब और केवल तब ऐसे परिस्थिति में हम लोग इन तीनों में से जो भी हो उसके तुरंत बाद यहाँ किसी न किसी हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग करते हैं, उसके बाद हम लोग सब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं, इसके बाद इधर मेन वर्ब आए या जो भी आना है ये आ सकता है। बात समझ में आई? ऐसा हम लोग करते हैं। तो अब आप कुल मिला के ये समझिए कि जब भी कभी आपको इन तीनों में से कोई भी एक वर्ड आपको कहीं भी दिखाई दे, यदि वाक्य इन्हीं से शुरू हो रहा हो तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग चेक कर लेंगे, और यदि ये पार्ट हमारा करेक्ट हो तो फिर हम इस पार्ट को चेक करेंगे। बात समझ में आ गई? यदि ये पार्ट भी करेक्ट हो और ये पार्ट भी हमारा करेक्ट हो तो उस सेंटेंस में कहीं कोई गलती नहीं होगी। एरर इन्हीं दो जगहों पे पूछा जाता है, एरर यहाँ पे पूछा जाएगा या यहाँ पे पूछा जाएगा, एरर इन्हीं दो पार्ट में पूछा जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम लोगों को यहाँ दिखाई दे रहा है no sooner, no sooner, no sooner. ठीक है, अब यहाँ जाइए, चारों में हेल्पिंग वर्ब मिल गया, इसके बाद ये सब्जेक्ट मिल गया, इसके बाद ये मेन वर्ब मिल गया। ठीक है, अच्छी बात है। तो इस वाले पार्ट में तो कहीं कोई एरर नहीं है, इतने दूर के पार्ट में इन चारों का चारों ऑप्शन कैसा है, करेक्ट है। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, इनका पार्टनर चेक करें। तो सबसे पहले नो सुनर का पार्टनर क्या होता है, यहाँ लिखा है बट जो गलत है, यहाँ लिखा है एंड ये भी गलत है, यहाँ लिखा है वेन ये भी गलत है, यहाँ लिखा है देन. तो हमारा करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा? अब हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर फोर। कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर फोर बनेगा। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, तो अगला क्वेश्चन है pick out the suitable antonym. यहाँ पे हम लोगों को एंटोनिम की जरूरत है। किसकी? एंटोनिम की जरूरत है। अब ये देखिए जुडिशियस, जुडिशियस क्या होता है भाई? जो न्याय लेने में न्याय लेने या करने में सक्षम हो, अर्थात अर्थात इसी को कहते हैं विवेकी। क्या कहते हैं? इसी को कहते हैं विवेकी, विवेकपूर्ण विवेकी, या इसको कह सकते हैं हम विवेकपूर्ण। क्या कह सकते हैं? विवेकपूर्ण। ठीक है, बात समझ में आई। क्योंकि इंसान यदि विवेकपूर्ण नहीं होगा, बायस्ड होगा, मूर्ख होगा, तो वो कैसे कोई डिसीजन ले सकता है, कैसे किसी के साथ न्याय कर सकता है। ठीक, अब आ जाइए यहाँ पे इम्प्रूडेंट क्या होता है भाई? तो ये होता है मूर्ख। ये क्या होता है? ये होता है मूर्ख, यानी कि इसको कह सकते हैं हम लोग अनवाइज। क्या कह सकते हैं? इसको कह सकते हैं हम लोग अनवाइज, जो चालाक नहीं हो, मूर्ख हो, बेवकूफ हो। केयरफुल क्या होता है? तो केयरफुल होता है सावधान। क्या होता है? सावधान। सिली क्या होता है? सिली होता है मूर्खता भरा। क्या होता है? सिली क्या होता है? मूर्खता भरा। ठीक है, सजेशस क्या होता है? तो सजेशस होता है प्रूडेंट, या इसको हम दूसरे शब्दों में कह सकते हैं वाइज। प्रूडेंट इसको कहते हैं प्रूडेंट या वाइज, यानी कि चालाक। ठीक है, चतुर चालाक, विवेकपूर्ण, चतुर चालाक विवेकपूर्ण। अब यहाँ पे यदि इस क्वेश्चन का हम लोगों को करना होता सिनोनिम्स, तो मेरा आंसर बनता ऑप्शन नंबर फोर, किंतु यहाँ पे क्या करना है? एंटोनिम्स करना है। तो एंटोनिम के रूप में मेरा आंसर क्या बनेगा? इम्प्रूडेंट बनेगा। क्या बनेगा? इम्प्रूडेंट। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे एक ईडियम दिया हुआ है। क्या ईडियम है भाई? पुट आउट। क्या होता है? Put out. पुट आउट का मतलब क्या होता है? ऐसा कोई भी चीज जो जल रहा हो उसको बुझा देना, जलती हुई चीज को बुझाना। ठीक है, जैसे मान लीजिए किसी के घर में आग लग गई हो, सिलेंडर में आग लग गया हो, आप अगर उसको बुझा सकते हैं, ऐसा कोई टेक्निक है आपके पास, तो क्या किए? एक्सटिंग्विश कर दिया, आप उसको बुझा दीजिए। जैसे मान लीजिए हमारे आपके घर में कभी पावर कट हो जाता है, बिजली गुल हो जाती है, तो हम लोग क्या करते हैं? कैंडल जलाते हैं, और जैसे ही लाइट आती है क्या करते हैं? उसको फूंक मार के बुझा देते हैं। आमतौर पे हम लोग यही काम करते हैं। ठीक है, आप किसी भी तरीके से उसको बुझा दिए, इसका मतलब आपने क्या किया? एक्सटिंग्विश किया। आपने क्या किया? आपने पुट आउट कर दिया। क्या कर दिया? पुट आउट कर दिया। बात समझ में आ गई। आ जाइए ऑप्शन ढूंढे, टू पोस्टपोन मतलब स्थगित कर देना, रोक देना, गो आउट बाहर निकालना, बाहर जाना। ठीक है, एक्सटिंग्विश बुझाना, वेट का मतलब इंतजार करना। तो मेरा आंसर क्या बनेगा? मेरा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या बनेगा? मेरा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। देखिए अगला क्या है question, the sentence this is the house in which I was born. यह वही घर है, ये वही घर है जिसमें मेरा जन्म हुआ था, जिसमें मेरा जन्म हुआ था। अब आ जाइए इसमें करना क्या है। अब इस सेंटेंस के बारे में पूछा गया है कि ये सेंटेंस सिंपल सेंटेंस है, कंपाउंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस, मतलब आपको सेंटेंस का टाइप बताना है। जरा आप ध्यान दीजिए, सिंपल सेंटेंस किसको कहेंगे? सिंपल सेंटेंस उसको कहते हैं जिसमें कोई कंजक्शन नहीं हो, जिसमें कोई कंजक्शन नहीं हो। एक सब्जेक्ट हो, एक वर्ब हो, जिसमें कोई कंजक्शन नहीं हो, उसको क्या कहेंगे? उसको कहते हैं हम लोग सिंपल सेंटेंस। ठीक है, बात समझ में आई। कंपाउंड हम लोग किसको कहते हैं? कॉम्प्लेक्स किसको कहते हैं? कॉम्प्लेक्स हम लोग उसको कहते हैं जिसमें इफ का प्रयोग किया गया हो। किसका? इफ का प्रयोग किया गया हो, या किसी भी डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड का यूज किया गया हो, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव वर्ड का यूज किया गया हो, या उसमें आप देखेंगे एज के साथ एज का प्रयोग किया गया हो, सो के साथ एज का प्रयोग किया गया हो, एज इफ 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 का प्रयोग किया गया हो, यहाँ पे एज इफ का प्रयोग किया गया हो, एज दो का प्रयोग किया गया हो, इसको हम लोग कहते हैं कॉम्प्लेक्स। क्या कहते हैं इसको? हम लोग कहते हैं कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। बात समझ में आ गई। लेकिन यदि किसी सेंटेंस में फॉर का प्रयोग किया गया हो, ठीक है, किसका प्रयोग किया गया हो? फॉर का प्रयोग किया गया हो, एंड का प्रयोग हो, नॉट का प्रयोग हो, ऐसे शब्दों का प्रयोग हो, तो इसको हम लोग कहते हैं कंपाउंड सेंटेंस। क्या कहते हैं? कंपाउंड सेंटेंस कहते हैं। अब यहाँ पे आइए, इस क्वेश्चन में देखें ये क्या है, तो ये डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव वर्ड है, डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव वर्ड है। और आप ये भी सीखिए कि दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच इंट्रोगेटिव वर्ड, दुनिया का कोई भी W H interrogative word sentence में कहीं भी प्रयोग किया गया हो, यदि इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने पे इसका फर्स्ट लेटर, इसका प्रथम अक्षर हिंदी में क से शुरू हो, तो इसी को हम लोग कहते हैं इंटेरोगेटिव। क्या कहते हैं हम लोग? इसी को कहते हैं इंटेरोगेटिव। ठीक है, बात समझ में आ गई। लेकिन दुनिया का कोई भी डब्ल्यू एच वर्ड हो, उसको यदि हिंदी में ट्रांसलेट करने पे उसका प्रथम अक्षर ज से शुरू हो, तो इसी को हम लोग कहते हैं रिलेटिव। क्या कहते हैं? रिलेटिव कहते हैं। और यही वाला यूज किया जाता है आपके किसमें? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में। किसमें? यही फॉर्मेट आपको देखने को मिलता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस में। और आप देखिए इस क्वेश्चन में भी आपको यही देखने को मिल रहा है, विच का मीनिंग किससे निकल रहा है? जो से, जिससे। यह वही घर है जिसमें, अब देखिए ये जिसमें निकला, जिसमें मेरा जन्म हुआ था, इसका शुरुआत किससे हो रहा है? इसका शुरुआत हो रहा है जो से। किससे? जो से। बात समझ में आ गई। तो इस क्वेश्चन का अब आपका आंसर क्या बनेगा? आपका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर थ्री बनेगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? फिल इन द ब्लैंक्स, अर्थात यहाँ पे ये खाली स्थान दिया गया है, हम लोगों को इसको फिल करना है। अब आइए इसमें हम आपको सिखाते चले। आप में से बहुत सारे बच्चों के साथ, आप में से बहुत सारे बच्चों के साथ एक कंफ्यूजन होता है। क्या कंफ्यूजन होता है? कि बच्चा जो है वो वॉइस को नहीं पहचान पाता कि ये एक्टिव में है अथवा पैसिव में। तो आइए थोड़ा सा हम आपको यहाँ पे सिखाने का प्रयास करते हैं। ये बात आप याद रखिएगा, इसको गांठ बांध लीजिए। Is am are, is am are, इन तीनों में से किसी के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, या, या आपको वॉज वर के साथ कहीं भी वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, या, या ये बी हो, ये बिन हो, या ये बिंग हो, इनमें से कोई भी आपको कहीं भी दिखाई दे, यानी कि टोटल वर्ड, वर्ड कितने हो गए, ये तीन और ये तीन छः और ये दो आठ। इन आठ में से किसी के साथ, इन आठ में से किसी के साथ कहीं भी यदि आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो वो सेंटेंस होता है पैसिव में। किसमें होता है? वो रहेगा पैसिव में। अदरवाइज वो सेंटेंस रहेगा एक्टिव में, अदरवाइज वही सेंटेंस लिखा जाएगा एक्टिव में। ठीक है, दूसरी बात समझिए, ऐसा भी होता है कि ऐसे बहुत सारे वर्ब हैं जिनका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है। ऐसे बहुत सारे वर्ब होते हैं जिनका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों ही सेम होता है। अब आप में से बहुत सारे बच्चों के साथ यहाँ भी कंफ्यूजन जाता है, सर हम कैसे पहचाने कि कभी ये सेकंड फॉर्म में है कभी ये थर्ड फॉर्म में है। जरा ध्यान दीजिए, ऐसा कोई भी वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, ऐसा कोई भी वर्ब जिसका सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म दोनों सेम होता है, ये यदि कहीं भी सेंटेंस में यूज किया गया हो तो आप सिंपली चेक कीजिएगा इसके पहले यहाँ पे कोई हेल्पिंग वर्ब है अथवा नहीं है, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे है अथवा नहीं है, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे है अथवा नहीं है। आपको सिंपली केवल और केवल इतना ही चेक करना होगा। ध्यान दीजिए इस बात को, जहाँ कहीं भी ये second form third form use किया गया हो, इसके ठीक पहले यदि हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट ना हो, हेल्पिंग वर्ब ये प्रेजेंट नहीं हो, तो यही वर्ब काम करेगा सेकंड फॉर्म का। किसका काम करेगा? ये वर्ब के सेकंड फॉर्म का काम करेगा। लेकिन यदि जहाँ कहीं भी इसका यूज किया गया हो, इसके ठीक पहले यदि कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, कोई भी हेल्पिंग वर्ब प्रेजेंट हो, तो अब ये वर्ब के सेकंड फॉर्म का काम नहीं करेगा, अब ये सेकंड फॉर्म का काम नहीं करेगा, अब ये काम करेगा वर्ब के थर्ड फॉर्म का। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ गई। अब आप में से कई बच्चों के मन में कंफ्यूजन आ सकता है, सर क्वेश्चन तो बड़ा सिंपल सा था, इसको समझाने के लिए इतना क्या समझाने की ज़रूरत थी, इतना करने की क्या ज़रूरत थी। आइए हम यहाँ पर लेकर चलते हैं इस क्वेश्चन में। यहाँ देखिए ये वॉज वर आपको दिखाई दिया, वॉज वर क्या होता है, तो ये होता है हेल्पिंग वर्ब, इतना तो आप जानते ही हैं। अब ये देखिए ये जो मेट है, तो मेट वर्ब का सेकंड फॉर्म भी होता है, थर्ड फॉर्म भी होता है, सेकंड फॉर्म भी होता है, थर्ड फॉर्म भी होता है। अब आ जाइए, ये देखिए ये वर्ब का सेकंड फॉर्म भी होता है और ये वर्ब का थर्ड फॉर्म भी होता है। हम कैसे समझें कि कब ये सेकंड फॉर्म में है कब ये थर्ड फॉर्म में है। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो हमने क्या बताया, आप इसके पहले चेक कीजिए, इसके पहले चेक कीजिए ये हेल्पिंग वर्ब है अथवा नहीं है। ये हेल्पिंग वर्ब है, अब ये हेल्पिंग वर्ब है तो यहाँ पे ये किसका काम करेगा, ये वर्ब के थर्ड फॉर्म का काम करेगा। और अब आ जाइए यहाँ पे वॉज वर्ब के साथ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दिया, वाज वर्ब के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो।
तो सेंटेंस कहाँ चला जाता है? सेंटेंस चला जाता है पैसिव में। कहाँ जाता है? ये चला जाता है पैसिव में। ठीक है दोस्तों, बात समझ में आ रही है। तो यदि ये सेंटेंस पैसिव है तो आप याद कीजिए हम लोगों का माइंडसेट बचपन से बना हुआ है, पैसिव का मतलब बाई, पैसिव मतलब बाई, बाई मतलब पैसिव, हाँ या ना, पैसिव मतलब बाई, बाई मतलब पैसिव, यही हम लोग का माइंडसेट बना हुआ है बचपन से। तो अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पे सिंपली यूज कर लेंगे बाई का। किसका यूज कर लेंगे? बाई का। आइए ऑप्शन को देखें, ऑप्शन में यहाँ देखिए ऑप्शन में प्रेजेंट है ऑप्शन नंबर थ्री में, तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे बहुत कुछ है आपके लिए सीखने के लायक, आपके लिए बहुत कुछ यहाँ पे सीखने के लायक है। यहाँ देखिए ये क्या है भाई, तो ऑन है प्रेपोजिशन। अब यहाँ पे कई चीज़ों को हम लोग आराम से सीखते चले। देखिए ऑन क्या है, तो ऑन है प्रीपोजिशन। ये क्या है, ये है प्रीपोजिशन। ठीक है, इस बात को याद रखिएगा कि यदि किसी भी प्रीपोजिशन के बाद, यदि यदि किसी भी प्रीपोजिशन के बाद, किसी भी प्रीपोजिशन के बाद, यदि किसी भी प्रीपोजिशन के बाद कहीं भी कोई भी वर्ब आए, क्या है, कहीं भी कोई भी वर्ब आए, प्रीपोजिशन के बाद यदि कोई भी वर्ब आएगा तो वो रहेगा अपने फोर्थ फॉर्म में, that is ING form में लिखा जाएगा। ठीक है, हैविंग को याद रखिएगा, हैविंग ही नहीं, ये पूरा का पूरा हैव फैमिली, पूरा का पूरा हैव फैमिली। यहाँ पे हम फैमिली शब्द का प्रयोग करें, हैव फैमिली कहीं भी दिखाई दे, इसके बाद आपको हमेशा यूज करना है वर्ब का थर्ड फॉर्म। कौन सा फॉर्म? वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, और इसका प्रयोग करते हैं हम लोग परफेक्ट टेंस में। किसमें? परफेक्ट में। लेकिन हैविंग के साथ यदि वर्ब का थर्ड फॉर्म लिखा जाए तो ये पास्ट परफेक्ट का रोल प्ले करता है। किसका? पास्ट परफेक्ट का। ये देखिए वाइल, वाइल के साथ क्या होता है, अब जरा इसको ध्यान दीजिए। ये वाइल जहां कहीं भी लिखा जाएगा, वाइल के बाद यदि कोई वर्ब आएगा तो वो रहेगा फोर्थ फॉर्म में। कौन से फॉर्म में रहेगा? Fourth form, that is ING form में रहेगा। या, या वाइल के बाद, या वाइल के बाद अगर इधर कोई भी सेंटेंस हो, क्या हो, यहाँ कोई सेंटेंस हो या क्लॉज हो, तो इसको रहना होगा कंटिन्यूअस में। किसमें? कंटिन्यूअस में रहना होगा। अब ये किसी भी कंटिन्यूअस में हो सकता है, किसी भी कंटिन्यूअस में रह सकता है, चाहे वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस हो या पास्ट कंटिन्यूअस हो या फ्यूचर कंटिन्यूअस हो। ठीक है, कोई ना कोई कंटिन्यूअस यहाँ पे रहेगा। आमतौर पे आपके एग्जाम में जो देखने को मिलता है वो मैक्सिमम चांसेस में वाइल के बाद आप यहाँ पे देखेंगे तो पास्ट कंटिन्यूअस रहता है। यदि पास्ट कंटिन्यूअस आपको दिखाई ना पड़े तो आपको प्रेजेंट कंटिन्यूअस दिखाई पड़ता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अब ये देखिए बिंग, बिंग टायर्ड। अब ये बिंग आ गया, देखिए ये बिंग आ गया, बिंग के बाद ये क्या है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, मतलब ये चला गया पैसिव में। बिंग के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म है, मतलब ये चला गया पैसिव में। जरा ध्यान दीजिएगा, ध्यान दीजिएगा, बिंग का मतलब क्या होता है भाई, बिंग का मतलब क्या होता है, तो बिंग का मतलब होता है के कारण। क्या होता है? के कारण, यानी कि इसको हम लोग कह सकते हैं ड्यू टू। क्या कह सकते हैं? इसी को हम लोग कह सकते हैं ड्यू टू, इसी को हम लोग कह सकते हैं ओइंग टू। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब जरा ध्यान दीजिए इसमें होता क्या है।
बीइंग टायर्ड मतलब थका होने के कारण, बीइंग टायर्ड थका होने के कारण। यहाँ पे आ जाइए, वाइल टायरिंग मतलब थकते हुए, वाइल टायरिंग मतलब जब मैं थक रहा था तब, जब मैं थक रहा हूँ तब, ऐसा सेंस है। हैविंग टायर्ड मतलब थका होने के बाद, थक जाने के बाद, ठीक है, ये काम बहुत पहले कंप्लीट हो चुका था, ऐसा बताया जाता है। ऑन टायरिंग मतलब थकते हुए, ऑन टायरिंग मतलब थकते हुए। अब आ जाइए सेंटेंस के मीनिंग को जरा हम समझें। ऑफ प्लेइंग, ठीक है, off playing the children went home, बच्चा जो था वो घर चला गया, ठीक है, बच्चे घर चले गए। कब चले गए भाई? तो खेलते हुए थका होने के कारण, माने खेल कूद के बच्चा जो है थक गया, थका होने के कारण बच्चे कहाँ चले गए? बच्चे चले गए अपने अपने घर चले गए। बात समझ में आई। अब यहाँ पे मेरा आंसर क्या बनना चाहिए? तो यहाँ पे मेरा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर ए बनेगा, ठीक है, बात समझ में आ गई। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में ये भी ख्याल आ सकता है, सर हैविंग टायर्ड लगा देते तब भी तो काम चल जाता। भाई हैविंग टायर्ड लगा दीजिएगा तो इसका जो टेंस है वो चला गया पास्ट परफेक्ट, मतलब बच्चे बहुत पहले थक चुके थे और थकने का काम जब कंप्लीट हो गया उसके बाद ये काम हुआ, ठीक है, बात समझ में आई। तो ऐसा हम लोग यहाँ पे नहीं करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, तो अगला क्वेश्चन है हमारा ये रहा फिर से आपके सामने। इस क्वेश्चन में क्या करना है, इसको सिंपल सेंटेंस में हम लोगों को कन्वर्ट करना है। Join the following sentence to make a simple sentence, मतलब दो सिंपल सेंटेंस यहाँ पे दिए गए होंगे और हमें क्या करना है, हमें दोनों को ज्वाइन कर देना है। क्या कर देना है, हमें दोनों को ज्वाइन करना है। आइए ज्वाइन करना सीखें। जरा ध्यान दीजिए, the coffee is not too strong, coffee जो था बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं था, ठीक है। It won't, it won't keep awake, मतलब ये हम लोगों को जगा कर नहीं रख सकता। जैसा कि अक्सर होता है रात में, हम आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो लेट नाइट तक स्टडी करते हैं, अर्ली मॉर्निंग तक स्टडी करते हैं, रात भर जग के बच्चे पढ़ते हैं, तो रात में नींद न आए इससे बचने के लिए ऐसे बच्चे क्या करते हैं, चाय कॉफ़ी वगैरह का सेवन किया करते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे जो आप चाय लेते हैं नींद से बचने के लिए, नींद को भगाने के लिए, वो स्ट्रॉन्ग टी लेते हैं या स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे कहा गया कि चाय, ये कॉफ़ी जो है ये इतना स्ट्रॉन्ग नहीं है कि ये हम लोगों को जगा के रख सके, ठीक है। अब आ जाइए, मतलब क्या हुआ भाई, अब जरा देखिए इस टू टू का यहाँ पे हम लोग प्रयोग करते हैं। जैसे याद कीजिए आपने बचपन में पढ़ा था ही इज़ टू वीक, जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे ही इज़ टू वीक ऐसा आपने पढ़ा था, he is too weak, he is too weak to walk, he is too weak to walk, ठीक है। अब इसी को जब हम लोग ब्रेक करके लिखते थे, ये जो टू लगा हुआ है इस टू को जब हम लोग रिमूव करते थे तो हम लोग क्या लिखते थे, he is सो वीक हम लोग लिखते थे ही इज सो वीक, यहाँ लगाते थे that conjunction, that he can not, that he can not walk, वो इतना कमजोर है कि वो चल नहीं सकता। ठीक है, बात समझ में आ रही है। इस तरीके से हम लोग बनाते थे। अब आइए ऑप्शन को देखें। यहाँ पे यहाँ तक का देखिए जो पार्ट है, ये यहाँ तक का पार्ट सब में सही है। ठीक है, यहाँ तक का पार्ट सब में सेम है, सब में सही है। अब यहाँ जाइए, ये देखिए, ये जब टू लगेगा तो आगे आपको ये लगाना पड़ेगा टू प्लस वी वन, ये देखिए है, ठीक है, ये लगाना पड़ेगा। अब यहाँ देखिए, यदि यहाँ टू लगता है तो यहाँ सो का यूज नहीं होता और ना ही एज का यूज होता है। यहाँ टू लगेगा तो यहाँ ना तो सो लगेगा ना एज लगेगा। फिर देखिए यहाँ टू लगा है तो यहाँ फिर से सो लगा, इसलिए ये भी गलत। यहाँ टू, यहाँ एंड, तो ये भी गलत। अब एक ही आंसर हमारा बचा हुआ है, एक ही ऑप्शन बचा हुआ है जो मेरा आंसर हो सकता है। आइए इसका मीनिंग भी पढ़ के देख लें। The coffee is not too strong to keep us awake. Coffee इतना स्ट्रांग नहीं है कि वो हम लोगों को जगा के रख सके। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं इसके आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये भी हमारा फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। इसमें क्या करना है, हमें कंजक्शन का यूज करना है। किसका यूज करना है? कंजक्शन का। आइए यहाँ पे हम आपको समझाने का थोड़ा बहुत प्रयास करें। बट क्या करता है? बट एक ऐसा कंजक्शन है जो दो अपोजिट कॉन्ट्रास्ट वाले, दो अपोजिट मीनिंग वाले सेंटेंसेस या क्लॉजेस को वाक्यों या उपवाक्यों को जोड़ने का काम करता है। ये एज क्या करता है भाई? तो एज इज इक्वल टू होता है since, as as is equal to since. अब देखिए सिंस प्रीपोजिशन का काम भी करता है। सिंस यदि प्रीपोजिशन का काम करता है तो इसका हिंदी मीनिंग निकलता है से। क्या निकलता है? से। कब? जब ये प्रीपोजिशन का काम करेगा। किसका? ये काम करेगा किसका? प्रीपोजिशन का काम करेगा। लेकिन यदि सिंस काम करेगा, सिंस का हिंदी मीनिंग होगा चूंकि। क्या होगा? इसका हिंदी मीनिंग होगा चूंकि। अब इसका जो मीनिंग चूंकि होता है यही मीनिंग इसका भी होता है चूंकि। क्या होता है? इसका मीनिंग भी होता है चूंकि। तो ये दोनों काम करता है कंजक्शन का। किसका काम करता है? ये काम करेगा कंजक्शन का। चूंकि होगा सिंस का मीनिंग, तो ये भी काम करता है कंजक्शन का। ठीक है, इस अर्थ में ये दोनों समान होता है और इस अर्थ में चूंकि के अर्थ में दोनों का प्रयोग एक दूसरे के स्थान पे हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आ जाइए अनलेस। ये अनलेस क्या करता है? ये कंडीशन बताता है, जब तक कि, जब तक कि ऐसा नहीं होगा तब तक ऐसा नहीं होगा। ठीक है, ये कंडीशन बताता है। आइदर क्या करता है? आइदर का प्रयोग हम लोग करते हैं दो में से किसी एक का सेंस एक्सप्रेस करने के लिए। तो यहाँ पे जरा पढ़ के सेंटेंस को देखिए, उसका जो इलेक्ट्रिसिटी है वो कट कर दिया गया। क्यों कट कर दिया गया भाई? He had not paid his bill, उसने अपना बिल पे नहीं किया इसलिए उसका इलेक्ट्रिसिटी कट कर दिया गया। ठीक है, तो चूंकि उसने अपना बिल पे नहीं किया इसलिए उसका इलेक्ट्रिसिटी कट कर दिया गया। तो यहाँ पे चूंकि वाले सेंस में आ रहा है। अब चूंकि वाला एक ही वर्ड है हमारे पास एज, तो सीधा आंसर बनाइए ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है। यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है भाई, choose the correct figure of speech in the following sentence. Figure of speech हम लोगों को इसमें ढूंढना है। फिगर ऑफ स्पीच क्या क्या है भाई? अभी देखिए मेटाफर क्या होता है, सिमिली क्या होता है, एपोस्ट्रोफी क्या होता है, पर्सोनिफिकेशन क्या होता है।
आइए इन सबको सीखें। पर्सोनिफिकेशन क्या होता है, जैसे कभी आप देखे होंगे कि जैसे ये मेरे हाथ में पेन है, ठीक है, और मान लीजिए कि ऐसे ही एक और पेन हमारे पास होता है और दो पेन, दोनों पेन कैसे नॉन लिविंग है, लेकिन यदि नॉन लिविंग को लिविंग के रूप में प्रेजेंट करना हो, नॉन लिविंग को कहीं भी लिविंग के रूप में प्रेजेंट करना हो, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसी को हम लोग कहते हैं पर्सोनिफिकेशन। क्या कहते हैं, पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। बात समझ में आ गई। आगे एपोस्ट्रोफी का यूज कब करते हैं, तो एपोस्ट्रोफी का यूज हम लोग करते हैं किसी डेड, किसी भी डेड, किसी भी डेड जो मरा हुआ व्यक्ति है उसके सेंस में, या, या जो एब्सेंट हो, या जो एब्सेंट हो, अनुपस्थित हो, उसके सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं एपोस्ट्रोफी का, ठीक है। अब सिमिली क्या होता है भाई, सिमिली को पहचानना बड़ा आसान है, सिमिली को पहचानना बड़ा आसान है। कैसे पहचानेंगे, तो सिमिली का जिस सेंटेंस में यूज किया गया हो आप उसमें देखिएगा एज का यूज किया गया होगा या लाइक का यूज किया गया होगा, इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग आपको वहां पे देखने को मिलेगा। और सिमिली का प्रयोग करने से सेंटेंस का जो लंबाई होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है। अब सिमिली का ये जो वर्ड होता है एज या लाइक, इसको हटा करके, इसको हटा करके यदि सेंटेंस को हम लोग लिखें, ठीक है, बाकी सेंटेंस का मीनिंग सेम रहेगा, चीज़ें सेम रहेगी, केवल ऐसे शब्दों का प्रयोग हम लोग हटा दें तो सेंटेंस की जो लंबाई है वो थोड़ी छोटी हो जाती है, और तब उसी को हम लोग कहते हैं मेटाफर। क्या कहते हैं, उसी को हम लोग कहते हैं मेटाफर। इसको हम लोग अलग से फिगर ऑफ स्पीच में पढ़ते हैं, सारे फिगर ऑफ स्पीच को अलग-अलग एक-एक डिटेल में पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए तो फिलहाल हम लोग यहाँ पे आए। अब सिमिली का कुछ एग्जाम्पल होना चाहिए ताकि हम लोग सिमिली मेटाफर को समझ लें। जैसे हम कहें कि किसी का जो गाल है, किसी का गाल जो है वो किसके समान है भाई, तो गाल ऐसा गुलाबी है या लाल है, एज, एज रोज। तो यदि किसी के गाल का, चीक का तुलना रोज से किया जाए, ठीक है, उसके जैसा उसको अच्छा बताया जाए, तो यहाँ पे ज़रा ध्यान दीजिए, जैसे ही हम लोग एज का यूज़ करें या लाइक का यूज़ करें या इसके समकक्ष किसी भी शब्द का प्रयोग करें, तो हम लोग इसी को क्या कहेंगे, इसी को हम लोग कहेंगे सिमिली। क्या कहेंगे, सिमिली। और यदि इस सेंस को सेम रखते हुए यहाँ से एज या लाइक जो वर्ड का यूज़ किया गया, एज लाइक वर्ड को हम रिमूव कर दें, तो वही हो जाता है हमारा मेटाफर। क्या हो जाता है, मेटाफर हो जाता है। अब आइए इस क्वेश्चन में देखें, death lays his icy hand. देखिए आइसी हैंड मतलब ऐसा नहीं कहा गया कि एज कूल एज आइस, ऐसा अगर कहा गया होता तो वो क्या हो जाता, वो हो जाता सिमिली, ठीक है। या एज आइस, इस तरीके का मतलब कि इस सेंटेंस में यदि यहाँ पे एज का या लाइक का प्रयोग किया गया होता तो यही हो जाता हमारा सिमिली, और एज लाइक आपको इसमें दिखाई नहीं दे रहा है तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा मेटाफर। क्या हो गया, ये हो गया हमारा मेटाफर। अब आप में से कुछ बच्चों को फिर यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा होगा, सर आपने यहाँ पे डेड लिखा है और यहाँ पे डेथ लिखा हुआ है।
ठीक है, तो ये दोनों तो मरे हुए से बिलोंग कर रहा है सर, तो इसको क्यों ना हम लोग एपोस्ट्रोफी का संज्ञा दे दें, क्यों ना हम लोग इसको एपोस्ट्रोफी का दें। भाई ये दोनों अलग चीज़ें, मरे हुए व्यक्ति के लिए या किसी एब्सेंट व्यक्ति के लिए आप जिस शब्द का प्रयोग करेंगे उस केस में हम लोग उसको कहते हैं एपोस्ट्रोफी, ठीक है, उस केस में हम लोग कहते हैं उसको एपोस्ट्रोफी, ठीक है। तो यहाँ पे ये एपोस्ट्रोफी का केस नहीं है, तो अब यहाँ पे ये फिलहाल बना हमारा metaphor option number one. Next चलते हैं आगे। अब आइए यहाँ पे इसमें क्या करना है भाई, तो यहाँ पे ये पैराजम्बल का क्वेश्चन है। सेंटेंस आपको देखिए एक पार्ट यहाँ दिया गया और, और उसके बाद के जो रिमेनिंग पार्ट्स है उसको यहाँ पे पी क्यू आर एस है, चार पार्ट में ब्रेक करके दिया गया। और देखिए यहाँ पे इंस्ट्रक्शन क्या दिया गया, the proper sequence should be, आपको इसका प्रॉपर सीक्वेंस बताना है। मतलब सबसे पहले आपको दैट तक का भाग रखना है, दैट के आगे का जो पार्ट है उसका आपको सीक्वेंस बताना है। देखिए इसको पकड़ना कितना आसान है, इसको पकड़ना कितना आसान है। यहाँ पे देखिए ये फेयरर दिखाई दे रहा है, अब जरा ध्यान दीजिए, ये फेयर एक वर्ड होता है। अब ये है पॉजिटिव डिग्री, इसका कॉम्परेटिव कैसे बनेगा, ई आर लगा के, ई आर लगा दिए, बन गया फेयरर। इसका सुपरलेटिव कैसे बनेगा, तो ये फेयर है, ई एस टी लगा दिए, फेयरेस्ट, ये बन गया इसका सुपरलेटिव, ठीक है। तो ये था पॉजिटिव डिग्री, ये था कॉम्परेटिव डिग्री, ये था सुपरलेटिव डिग्री, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब जरा ध्यान दीजिए, ये कॉम्परेटिव डिग्री है तो कॉम्परेटिव डिग्री के साथ हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, हम लोग प्रयोग करते हैं then का। किसका प्रयोग करते हैं, then का। अब आ जाइए यहाँ पे, ये आपको दिखाई दिया, यहाँ पे आपको then दिखाई दिया, इसका मतलब ये तो तय है कि क्यू के बाद एस आएगा, क्यू के तुरंत बाद एस आएगा, तो क्यू एस तो हमारा फिक्स हो गया। अब आ जाइए क्यू एस चेक कर लें, यहाँ देखिए क्यू एस है क्या, नहीं है, कैंसिल। यहाँ क्यू एस है, नहीं है, कैंसिल। यहाँ पे देखिए एस क्यू है, ठीक है। तो then का प्रयोग कॉम्परेटिव के बाद होता है, ना कि कॉम्परेटिव के पहले, इस बात को आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलें। अब देखिए यहाँ पे देखिए क्यू एस दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्यू एस दिखाई दे रहा है, ठीक है, बात समझ में आई। अब दैट के बाद देखिए क्या आना चाहिए, दैट के बाद नोवेयर इन द वर्ल्ड, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्यू एस के बाद यहाँ लिखा है पी, हाँ, मतलब यहाँ पे than the Taj Mahal nowhere in the world, ये थोड़ा सा अजीबोगरीब लग रहा है, जरा इसको हम लोग पढ़ के देखें। P R nowhere in the world you will find a fairer building, मतलब ये ज़्यादा रिलेटेड लग रहा है, तो सीधी सी बात है कि ये हो गया मेरा आंसर। इस तरीके से चीज़ों का प्रयोग करके, इस तरीके के छोटे-छोटे ट्रिक्स का यूज़ करके आप इस तरीके के अपने एग्जाम में पूछे जाने वाले रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन को बेहद आसानी से बना सकते हैं। नेक्स्ट, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर फोर। अगले क्वेश्चन में चलते हैं, अगला क्वेश्चन फोर्टीन है। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन को देखें हम लोग क्या करना है, give the meaning of the following proverb. ये जो प्रोवर्ब है, कहावत है, इसका मीनिंग आपको बताना है। A bird in hand is worth to a bush, मतलब जरा ध्यान दीजिए क्या होता है इसका मीनिंग। आपके पास जो भी चीज़ें हैं आप उस पर डिपेंड कीजिए, आप उस पर सेटिस्फाइड रहिए, न कि आपके पास जो चीज़ें नहीं है उसको प्राप्त क-, करने के चक्कर में लगे रहिए।
बातों को ठीक से समझिएगा, बातों को ठीक से समझिएगा। आपके पास जो भी चीज़ें हैं आप उनका यूज़ करें। जैसे आपको cg tet की तैयारी करनी है तो अभी टेट के लिए आपके पास जो भी बुक्स हैं, जो भी सोर्सेस हैं, आप उसका यूज़ करें, न कि आप और ढूंढते रहें और क्या करें और क्या करें और क्या करें। जो है उसका यूज़ तो पहले हो नहीं रहा है, और क्या करें बेहतर, और कैसे हो सकता है बेहतर, कैसे मेरा सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट फिक्स हो सकता है, ये इसके पाने के चक्कर में हम लोगों के पास जो है हम लोग उसका यूज़ ही नहीं करते। तो ऐसा आपको नहीं करना। बात समझ में आई? मतलब आपको क्या करना होता है, इस प्रोवर्ब का जो मीनिंग है वो आपको बता रहे हैं कि जो सोर्स आपके पास अवेलेबल है सबसे पहले उसको यूज़ कीजिए, देन आफ्टर आप दूसरे के चक्कर में पड़िए। ठीक है, बात समझ में आई? तो अपने पास जो भी चीज़ें जितनी भी मात्रा में उपलब्ध हो या जितनी भी संख्या में उपलब्ध हो उस पर सेटिस्फाइड रहना, संतुष्ट रहना। ठीक है, बात समझ में आई? ये बात व्यक्ति के जीवन में हर तरीके से एप्लीकेबल होता है। आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अ, इसके मीनिंग की तरफ। To catch two birds with your hand, दो चिड़िया को पकड़ना कोई मतलब नहीं। टू ट्रैप बर्ड्स, ठीक है, इससे इसका कोई मतलब नहीं है, चिड़िया को फंसाना। It is better to be satisfied with what you have, what you have than to try to get what is not yours. जो आपका नहीं है उस पर डिपेंड करने या उसके चक्कर में लगे रहने से ज़्यादा बेहतर है कि आपके पास जो चीज़ें हैं आप उस पर संतुष्ट रहें। टू बी डिससेटिस्फाइड मतलब असंतुष्ट होना, विथ व्हाट यू हैव, आपके पास जो कुछ भी है आप उससे असंतुष्ट रहें, तो ये इसका मीनिंग नहीं होगा। अब इसका मीनिंग क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट, ये काफ़ी आसान सा क्वेश्चन था। अगले क्वेश्चन में देखें, ये फिर से हमारा फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। अब इसमें जरा ध्यान दीजिए, ये आपके टेंस का क्वेश्चन है। किसका? ये आपके टेंस का क्वेश्चन है। यहाँ देखिए क्या लगा हुआ है, यहाँ पे लगा हुआ है सिंस फॉर, ठीक है। और यहाँ देखिए we met a year ago, मतलब I dash him since we met a year ago, मतलब पिछले साल या पिछली बार जब एक साल पहले हम उसको देखे थे, उससे मिले थे, उसके बाद से अब तक नहीं मिले हैं या नहीं देखे, ऐसा कुछ इसमें कहने का सेंस एक्सप्रेस किया जा रहा है, ठीक है। आइए ऑप्शन की तरफ देखें, यहाँ पे देखिए डिड नॉट सी, यहाँ नॉट सॉ। देखिए सौ, सौ क्या है, वो आपका सेकंड फॉर्म है, सेंटेंस में लगा हुआ है नॉट, ये नेगेटिव हो गया, नेगेटिव होगा तो डिड लगना चाहिए था, तो ये पहले ही गलत हो गया ग्रामेटिकल। अभी देखिए हैडंट सीन ये हो सकता है, हैवंट सीन ये भी हो सकता है। अब आ जाइए हम आपको बताते चले, सेंटेंस में कहीं भी कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो, कोई भी टाइम, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड हो, तो किसी भी कंटिन्यूअस और परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिर्फ और सिर्फ एक ही अंतर होता है टाइम इंडिकेटिंग वर्ड का। जैसे सबसे बढ़िया एग्जांपल मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, आई एम टीचिंग यू, ये सेंटेंस कहाँ चला गया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। लेकिन जैसे ही हम इसमें कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड डाल दें, मैं दस मिनट से आपको पढ़ा रहा हूँ, मैं दो बजे से आपको पढ़ा रहा हूँ, वगैरह वगैरह, ठीक है। जैसे ही टाइम इंडिकेटिंग वर्ड इसमें ऐड होगा, इसका सेंटेंस यदि पहले प्रेजेंट कंटिन्यूअस में था तो अब यही चला जाएगा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस में, पहले पास्ट में था तो अब यही चला जाएगा पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस में।
बातें समझ में आ गई। तो अब यहाँ पे ये कहाँ यूज करते हैं, पास्ट इंडिफिनिट में, ये कैंसिल हो गया, ये ऑलरेडी कैंसिल है। ये पास्ट परफेक्ट में, ठीक है, तो पास्ट परफेक्ट या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस का यूज हम यहाँ पे नहीं करेंगे। हम क्या यूज करेंगे, हम इसका यूज करेंगे I have not seen him. तो इस प्रकार के बातों को बताने के लिए हम लोग दो प्रकार के टेंस का यूज करते हैं, या तो परफेक्ट कंटिन्यूअस का सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं हम लोग परफेक्ट कंटिन्यूअस का, लेकिन यदि हमारे पास ऑप्शन में परफेक्ट कंटिन्यूअस नहीं हो तो ऐसे सेंस में हम लोग यूज करते हैं परफेक्ट का। किसका? परफेक्ट का, चाहे वो पास्ट परफेक्ट हो या प्रेजेंट परफेक्ट हो। अब जरा ध्यान दीजिए, यहाँ पे आपके साथ एक और कंफ्यूजन आ रहा है। वन ईयर अगो, एक साल पहले, we met a year ago, हम लोग कब मिले थे? एक साल पहले, और जब मिले थे तब से अब तक फिर उससे नहीं मिले हैं। मतलब मिलने की घटना उसके बाद जो नहीं मिलने की घटना उसके बाद जो शुरू हुई वो उस समय से लेके अब तक है, अब तक है, यानी कि प्रेजेंट की बात कर रहा है, प्रेजेंट की बात कर रहा है, इसलिए हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर फोर। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर फोर बनेगा। जबकि इस क्वेश्चन में आप में से बहुत सारे बच्चे यहाँ देखते हैं पास्ट, यहाँ देखते हैं पास्ट, ये यहाँ देखते हैं कि लगा हुआ है अगो, इसके आधार पे आप में से बहुत सारे बच्चे आंसर करके आते हैं ऑप्शन नंबर थ्री। तो इसको नोट कर लीजिए, इस गलती को अब आप आगे दोहराएंगे नहीं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? Who are the earliest known inhabitants of Antarctica. अब ये तो कॉमन सेंस बेस्ड है, ठीक है, ये तो हम सब लोग जानते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, तो इसका आंसर होगा डायनासोर। इसको पढ़ने की कोई ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, which of the following words is an adverb, is an adverb. तो क्या है भाई? एडवर्ब है। इसके लिए क्या करना होता है, तो इसके लिए हम लोग जो भी वर्ड याद करते हैं, जो भी वर्ड का मीनिंग हम लोग ढूंढते हैं डिक्शनरी में, आपको डिक्शनरी के साथ साथ या उसका जो मीनिंग लिखते हैं उसके साथ साथ इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच भी लिखना चाहिए। आ जाइए यहाँ से शुरू करते हैं। फेस, फेस का एक मीनिंग क्या होता है? चेहरा। क्या होता है? चेहरा, ठीक है। जैसे चेहरा क्या देखते हो, दिल में उतर कर देखो ना, ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए, तो उस सेंस में ये क्या होगा? नाउन का। फेस का दूसरा मीनिंग क्या होता है? किसी चीज का सामना करना। सामना करना, इस सेंस में ये क्या होगा? ये वर्ब होगा। तो ये यहाँ पे एडवर्ब नहीं है। मीक का मतलब क्या होता है? मीक का मतलब होता है शांत। ये क्या होता है? शांत। जैसे वह शांत व्यक्ति है, शांत लड़की है, शांत लड़का है, वगैरह वगैरह। तो इस अर्थ में ये होता है एडजेक्टिव। ये क्या होता है? ए डी जे बोले तो एडजेक्टिव। ये फ्यूरी क्या होता है भाई? गुस्सा। फ्यूरी क्या होता है? एंगर, ठीक है। ये क्या होता है? ये होता है एंगर। अब एंगर के अर्थ में ये क्या होता है? तो ये हो जाता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन, एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो जाता है, ठीक है। अब देखिए चार में से ये तीन ऑप्शन पहले कैंसिल हो गए, अब जो बचेगा वही होगा। इसका मीनिंग देखिए, इसका मीनिंग क्या होता है? तो इसका मीनिंग होता है क्विक। क्या होता है? क्विक। अब इस सेंस में ये होता है एडवर्ब। क्या होता है? ये होता है एडवर्ब, ठीक है।
तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, my son and my daughter, मतलब मेरा बेटा और मेरी बेटी, ये दो अलग-अलग कैंडिडेट हैं। क्यों? क्योंकि ये देखिए ये नाउन है और ये भी क्या है, ये भी नाउन है, दोनों सिंगुलर नाउन है, दोनों सिंगुलर नाउन अटैच है आपस में एंड से। और ये देखिए ये डिटर्मिनर है और ये भी डिटर्मिनर है। तो यदि कोई भी दो सिंगुलर नाउन आपस में एंड से कनेक्ट हो, कोई भी दो सिंगुलर नाउन आपस में एंड से कनेक्ट हो और आर्टिकल का या डिटर्मिनर का प्रयोग दोनों ही नाउन के साथ किया जाए तो इससे दो अलग-अलग व्यक्तियों या वस्तुओं का बोध होता है। ठीक है, चलिए तो दो का बोध हो गया, इसीलिए इसके साथ यहाँ पे वर्ब आता है प्लूरल। यहाँ पे हम लोग सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट का भी एक कॉन्सेप्ट सीख लिए। अब देखिए चूंकि चर्चा दो की हो रही है, वेरी फॉन्ड ऑफ मतलब दोनों पसंद करते हैं, ठीक है, लाइक करते हैं किसको भाई, हर सेल्फ, मतलब कोई एक हो गया तो यहाँ पे किसी एक की चर्चा है नहीं, इसलिए ना तो हर सेल्फ होगा ना तो हिम सेल्फ होगा। अब हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो देम सेल्फ का प्रयोग करें या तो ईच अदर का प्रयोग करें। तो जरा ध्यान दीजिए, कोई भी दो व्यक्ति या वस्तु यदि परस्पर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, परस्पर एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, ठीक है, तो इस सेंस को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज करते हैं ईच अदर का। किसका यूज करते हैं हम लोग, यूज करते हैं रेसिप्रोकल प्रोनाउन। रेसिप्रोकल प्रोनाउन क्या होता है, तो ईच अदर और वन अनदर। ईच अदर का प्रयोग करते हैं सिर्फ और सिर्फ दो के लिए, वन अनदर का प्रयोग करते हैं दो से ज्यादा के लिए। बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बनेगा, चूंकि दो व्यक्तियों की चर्चा है इसलिए हमारा आंसर बन जाएगा, क्या बनेगा, हमारा आंसर बनेगा ईच अदर। अब ये सेल्फ या सेल्फ्स वाला जो वर्ड है इसका हम लोग दो तरीके से यूज करते हैं। कब यूज करते हैं, तो इसका दो तरीके से पहला यूज होता है रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के रूप में। किस रूप में, रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन के रूप में इसका सबसे ज्यादा प्रयोग आपको देखने को मिलता है, ठीक है। दूसरा होता है एम्फेटिक प्रोनाउन के रूप में, तो इनकी चर्चा हम लोग अपने अलग से क्लास में करेंगे, जहाँ पे हम लोग प्रोनाउन को डील कर रहे होंगे वहां पे हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। अभी फिलहाल आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। यहाँ पे अगले क्वेश्चन को देखें, यहाँ पे पूछा जा रहा है कि मेटाफर का एग्जाम्पल कौन है। तो हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया था सिमिली को पहचानने का बड़ा आसान तरीका, उसमें एज, लाइक ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया होता है। लेकिन यदि वहाँ पे ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं हो तो सिंपली बात है कि वो क्या होगा, उसका जो सेंटेंस का लेंथ होगा वो थोड़ा सा कम रहेगा और उसी को हम लोग कहते हैं मेटाफर, ठीक है। आइए ढूंढना शुरू करते हैं। यहाँ देखिए, he is a big donkey, मतलब वो इतना बड़ा है जैसा कि एक डंकी, या वो इतना मूर्ख है जैसा कि एक डंकी। ऐसा अगर होता, एज या लाइक का यूज कर दिया गया होता तो यही हो जाता हमारा सिमिली। अब चूंकि इसमें एज और लाइक का यूज नहीं किया गया है तो यही हो गया हमारा मेटाफर। क्या हो गया, ये हो गया हमारा metaphor. Next, my heart leaps up when, यहाँ पे देखिए कोई कंपैरिजन नहीं है, कोई तुलना नहीं है, ये आपका जो हार्ट है वो लीप अप कर रहा है। यहाँ पे देखिए the bitter sweet memories of childhood are a source of great pleasure, इसमें भी ऐसा कुछ नहीं है। The face of child is as, अब यहाँ देखिए ये एज आ गया, ये जैसे ही एज आपको दिखाई पड़ा मतलब ये कहाँ चला गया, ये चला गया सिमिली में, ठीक है। तो फिलहाल हम लोगों को बताना था मेटाफर। मेरा आंसर क्या बनेगा, हमारा आंसर बन गया ऑप्शन नंबर वन।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में, study of population is known as. जनसंख्या का, आबादी का जो स्टडी होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं? आइए यहाँ सीखे। सबसे पहले इको क्या होता है भाई? तो इको क्या होता है? ये जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो, ठीक है, इसी से बना, क्या बना भाई? तो आपका एक प्रकार से इसको कह सकते हैं पारिस्थितिकी तंत्र का अध्ययन, ठीक है, जिसमें सभी चीजें जो है एक प्रॉपर रेशियो में बनी रहे तो इकोसिस्टम जो है एकदम सटीक बना रहता है, गड़बड़ नहीं होता है, आइडियल सिचुएशन में होता है। लेकिन यदि किसी एक की आबादी प्रभावित होती है तो उससे पूरा इकोसिस्टम प्रभावित हो जाता है, ठीक है। ये देखिए जीनियल क्या होता है भाई? तो ये जीनियल होता है वंशावली। ये क्या होता है? जीनियोलॉजी क्या होता है? तो ये होता है वंशावली। क्या होता है? वंशावली होता है। अब ये होता है वंशावली। अब ये वंशावली क्या होता है? जैसे आपके दादाजी कौन थे, आपके दादाजी के पिता कौन थे, दादाजी आपके कितने भाई थे, उसके बाद आपके पिताजी कितने भाई बहन हुए, और फिर उसके बाद आप लोग कितने भाई बहन हुए, ये सब का सब क्या कहलाता है? ये कहलाता है वंशावली। क्या कहते हैं? इसी को कहते हैं वंशावली, इसी को कहते हैं लीनिएज भी कहते हैं, ठीक है। तो लीनिएज कहिए या इसी को जीनियोलॉजी कहिए। एस्ट्रोनॉमी क्या होता है भाई? तो खगोल विज्ञान का अध्ययन। क्या होता है? ये होता है खगोल विज्ञान का अध्ययन। खगोल विज्ञान का अध्ययन क्या होता है? खगोल विज्ञान का अध्ययन। तो ब्रह्मांड का जब अध्ययन करते हैं, तारों का जो अध्ययन करते हैं, प्लैनेट्स का जो अध्ययन करते हैं, उन सभी के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं? एस्ट्रोनॉमी। अब ये डेमो का मतलब क्या होता है? डेमो का मतलब होता है पॉपुलेशन। डेमो का मतलब होता है पॉपुलेशन। डेमो का मतलब होता है आबादी। डेमो का मतलब क्या होता है? इसी का मतलब होता है आबादी। क्या होता है? आबादी। जैसे भारत जब आज़ाद हुआ उस समय भारत की कितनी जनसंख्या थी, अब भारत की जनसंख्या कितनी है, ठीक है। तो इसको क्या कहते हैं? इसी को हम लोग कहते हैं डेमोग्राफी। क्या कहते हैं? डेमो का मतलब आबादी, ग्राफी का मतलब उसका अध्ययन, ठीक है, या उससे रिलेटेड वर्ड। तो यहाँ पे पॉपुलेशन से रिलेटेड ढूंढना था, पॉपुलेशन से रिलेटेड एक ही वर्ड है। अब जो भी है ये हो गया हमारा आंसर। तो हमारा आंसर हो गया ये डेमोग्राफी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले। यहाँ पे देखिए क्या करना है भाई, तो यहाँ पे आपको डायरेक्ट नरेशन चाहिए था, ठीक है, नरेशन का क्वेश्चन है और यहाँ पे ये आपको इनडायरेक्ट में गिवन है, आपको इसको डायरेक्ट में कन्वर्ट करना है। देखिए ध्यान से, यहाँ पे ये आस्क लगा हुआ है, यहाँ पे इफ लगा हुआ है, ठीक है। तो इफ या वेदर का प्रयोग हम लोग तब करते हैं जब डबल इन्वर्टेड कॉमा में जो पार्ट लिखा गया होता है वो किसी न किसी हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहा होता है। तो आइए सबसे पहले ये देख ले, ये देखिए डबल इन्वर्टेड कॉमा, ये सारे के सारे किससे शुरू हो रहे हैं? हेल्पिंग वर्ब से शुरू हो रहे हैं। और चूंकि ये आस्क्ड लिखा हुआ है, मतलब जो रिपोर्टिंग वर्ब है आपका डबल इन्वर्टेड कॉमा के पहले जो सेंटेंस लिखा होता है उसका जो मेन वर्ब होता है वो पास्ट में हो, ठीक है, तभी यहाँ पे आस्क्ड लिखा हुआ है। तो ये पास्ट, ये पास्ट, ये पास्ट, ये पास्ट, सब के सब हैं पास्ट में। आ जाइए आगे बढ़े।
अब जरा ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या लिखा, माइट लिखा है, मतलब ये कि मेरा जो डायरेक्ट क्वेश्चन रहा होगा उसमें जो डबल इन्वर्टेड कॉमा में जो इंटरोगेटिव सेंटेंस लिखा होगा उसमें मे का प्रयोग किया गया होगा। तो आज ये मे वाला ढूंढे, यहाँ पे देखिए मे मिला, यहाँ मे है, नहीं है, मे है, नहीं है, यहाँ मिला मे, मतलब मेरा आंसर इन्हीं दोनों में से कोई एक होगा। अब यहाँ देखिए आई सेड टू शीला, ये हमारा आंसर हो सकता है। टोल्ड को हम लोग प्रेफर नहीं करते हैं, टोल्ड को हम लोग प्रेफर नहीं करते हैं, टोल्ड को हम लोग प्रेफर करते हैं इनडायरेक्ट में। कहाँ? इनडायरेक्ट में। लेकिन चूंकि ये सेंटेंस है इंटेरोगेटिव में, ये सेंटेंस है इंटेरोगेटिव में, ये सेंटेंस है इंटेरोगेटिव में, तो इसका जब हम लोग डायरेक्ट से इनडायरेक्ट बनाते हैं तो इस रिपोर्टिंग वर्ब, ये जो आरवी है आपका रिपोर्टिंग वर्ब, यहाँ पे से का यूज़ नहीं करते, यहाँ पे टेल का यूज़ नहीं करते, बल्कि यहाँ पे हम लोग आस्क का यूज़ करते हैं, इंक्वायर का यूज़ करते हैं, आस्क, इंक्वायर या वांट टू नो का प्रयोग करते हैं। ठीक है, बात समझ में आ गई। तो इस कारण से इस क्वेश्चन का मेरा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे आपको फिर से एक ईडियम मिला, इस ईडियम का मीनिंग आपको बताना है। ईडियम क्या है भाई, to ring one's own bell, अपना खुद का जो घंटी है उसको बजाना। इसका मतलब है कि इसी के समकक्ष एक और ईडियम आता है, to blow one's own trumpet, मतलब अपनी प्रशंसा, अपना गुणगान खुद ही करते रहना। इसी के लिए आपके ओ डब्ल्यू एस में वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में एक वर्ड यूज किया जाता है, नार्सिसिस्ट का यूज करते हैं, नार्सिसिस्ट का यूज करते हैं। ठीक है, इन तीनों का मीनिंग सेम है। ठीक है, अपनी प्रशंसा खुद करते रहना, अपनी गाथा का गुणगान खुद करते रहना। आ जाइए इससे रिलेटेड आंसर ढूंढें। थिंक प्रॉपरली, यहाँ पे ठीक से सोचने से कोई मतलब नहीं है। इंडल्ज इन सेल्फ प्रेज, ये देखिए सेल्फ प्रेज है, ये हो सकता है आगे। कमिट अ थेफ्ट मतलब चोरी करना, ये नहीं होगा। To be one's publicity agent, किसी का पब्लिसिटी का एजेंट होना, ये भी नहीं। सेल्फ प्रेज से था हमारा मीनिंग, अर्थात सेल्फ प्रेज वाला हमारा बनेगा आंसर। इस क्वेश्चन का आंसर बना ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट अगला, अब हम लोगों को जो क्वेश्चन सॉल्व करना है उसके लिए हम लोगों को इस पैसेज को पढ़ने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे देखिए हम लोगों को एक पैसेज गिवन है। अब इस पैसेज के लिए हम आपके बोर्ड के सामने यहाँ पे नहीं रहेंगे, क्योंकि हम यदि अब यहाँ पे सामने खड़े होंगे तो हमको लेफ्ट और राइट इस तरीके से बार-बार मूव करना पड़ेगा, इसलिए हम बोर्ड से थोड़ा सा बाहर हो जाते हैं और बाहर होके आइए हम लोग इसको पढ़ने का, सीखने का प्रयास करते हैं। ये बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन होता है, जैसे कि इसके पहले के वीडियो में भी हमने आपको बताया था, आपके cg tet में या किसी भी टेट में जो पैसेज का क्वेश्चन आता है, पैसेज का क्वेश्चन काफ़ी इजी लेवल का होता है। ठीक है, काफ़ी इजी लेवल का होता है और इससे जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो सब के सब एकदम सिंपल से आसान से क्वेश्चन होते हैं। इसके पहले के वीडियो में भी आपने देखा होगा, आइए इस वीडियो में भी हम आपको यही एहसास कराने का प्रयास करते हैं।
तो हम लोग चलते हैं, अब इसको पढ़ना शुरू करते हैं। सबसे पहले पैसेज को पढ़ते हैं। The children of MG Vidyalaya, मतलब एमजी विद्यालय ये किसी स्कूल का नाम है। Had a wonderful time yesterday, ठीक है। तो एमजी विद्यालय में कल का जो समय था बच्चों के लिए बड़ा ही अच्छा समय था, ठीक है। They were captivated by the speed, agility and showmanship of a magician, ठीक है। मतलब कोई एक मैजिशियन था, उस मैजिशियन का नाम देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, मैजिशियन का नाम यहाँ पे दिया हुआ है किम राठौर, ठीक है। बात समझ में आई? स्कूल का नाम क्या है, एमजी विद्यालय, ठीक है। और ये बचे हुए क्या भाई, तो ये हो गए कैप्टिवेटेड। कैप्टिवेटेड मतलब मंत्रमुग्ध हो जाना। क्या हो जाना, मंत्रमुग्ध हो जाना, मतलब एकदम से तल्लीन हो जाना, खो जाना। कब ये क्या हो रहा था भाई, तो स्पीड में चल रहा था कोई काम, स्पीड, एजिलिटी, एजिलिटी का मतलब भी होता है चंचलता, शोमैनशिप मतलब कुछ दिखाने का काम चल रहा था। कौन दिखा रहा था, मैजिशियन। जरा ध्यान दीजिए, कोई जादूगर आएगा और वो एक पर एक लगातार एकदम तेजी में बहुत सारा जादू दिखाता चला जाता है और हम लोग उसके जादू को देख के एकदम से मंत्रमुग्ध हो जाते हैं, लगता है ये हो ही नहीं सकता, कैसे ये दिखा देता है, ठीक है। इसी से रिलेटेड इसमें कहानी हम लोगों को महसूस हो रही है। आगे बढ़ते हैं। The children watched him spell bound. ये देखिए स्पेल बाउंड भी वही होता है, कैप्टिवेटेड, स्पेल बाउंड यानी कि कैप्टिवेटेड यानी कि मंत्रमुग्ध हो जाना। फॉर टू आवर्स, ये भी जरा ध्यान दीजिए, जो बच्चे थे दो घंटे से बिल्कुल उसको देखने में या दो घंटे तक देखने में बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो गए, तल्लीन हो गए, खो गए। All that the broke, sorry, all that broke the silence was, ये देखिए break the silence, break the silence होता है सर, ये एक ईडियम एंड फ्रेज है। ब्रेक द साइलेंस का मतलब होता है चुप्पी तोड़ना, तो ब्रेक का ये पास्ट है, ब्रोक हो गया, ठीक है, उसे को यूज कर लिया गया पास्ट टेंस में। All that broke the silence was a gasp of astonishment और the sound of spontaneous applause. Spontaneous applause, ये देखिए एप्लॉज का मतलब क्या होता है, प्रशंसा, स्पॉन्टेनियस मतलब तुरंत बिना किसी देरी के, एप्रिसिएटिंग अ ट्रिक मतलब क्या हुआ भाई, एप्रिसिएटिंग अ ट्रिक मतलब जो भी वो ट्रिक दिखा रहा था, जादू दिखा रहा था, ये बच्चे सब क्या कर रहे थे, उसको एप्रिसिएट कर रहे थे, ठीक है, एप्लॉज कर रहे थे तुरंत, मतलब जैसे उनको बच्चों को अच्छा लगता था उसके आश्चर्य को देख करके ये बच्चे लोग ताली बजाते थे, खुश हो जाते थे, ठीक है। Out of his magic wand, अब ये मैजिक वैंड क्या होता है भाई, जरा ध्यान दीजिए। ये मैजिक तो हम लोग को समझ में आता है, मैजिक वैंड क्या होता है आप ध्यान दीजिए। आपने यदि कभी कोई जादू देखा होगा तो ऐसे किसी भी जादूगर के हाथ में देखिएगा कोई ना कोई एक स्टिक होता है, ठीक है, स्टिक होता है। इसी स्टिक को हम लोग क्या कहते हैं, इसी स्टिक को जादूगर के हाथ में जो स्टिक होता है इसी स्टिक को हम लोग कहते हैं मैजिक वैंड। क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं मैजिक वैंड यानी जादू की छड़ी।
केम फ्लावर्स, ठीक है, और उससे वो क्या निकाल रहा था भाई, तो फ्लावर निकाल रहा था, रिबन निकाल रहा था, गार्लैंड मतलब माला निकाल रहा था, ऑफ एवरी पॉसिबल कलर, अलग अलग पॉसिबल सभी संभावित कलर के वो गार्लैंड निकाल रहा था। एंड सीमिंगली अनएंडिंग लेंथ, और दिखने में ऐसा लग रहा था कि वो जो फ्लावर, रिबन, ये जो गार्लैंड ये सब निकाल रहा था उसका कोई अंत ही नहीं, पता नहीं क्या क्या वो निकाल देगा, ऐसा लग रहा था, ठीक है। It came in such quick succession, और ये सारी चीज़ें लगातार इतनी जल्दी में हो रही थी एक के बाद दूसरी, that everyone was left gasping, के सब लोग एकदम अचंभित रह गए। वन और टू यंग चिल्ड्रेन, मतलब एक या दो जो छोटे छोटे बच्चे थे, came up to examine the thin stick, thin stick wondering how it could hold so much. एक दो छोटे छोटे जो बच्चे थे वो इस बात को एग्जामिन करने के लिए उस जादूगर के पास आए कि ये जो जादू हो रहा है ये सब कैसे हो रहा है, इतने पतले से स्टिक से ये सब कैसे निकल रहा है जादू भाई, ठीक है। दे वर रियली फ्रस्ट्रेटेड, और ये जो बच्चे थे वो रियली सचमुच फ्रस्ट्रेट हो गए, परेशान हो गए। फ्रस्ट्रेट होने का मतलब यहाँ निराश होना नहीं, परेशान हो गए, अचंभित हो गए कि पता नहीं ये सारी चीज़ें हो कैसे रही है। As if that was not magical enough, he made a rabbit pop out of an empty wooden box. मतलब उसने क्या किया कि एक लकड़ी का जो खाली बॉक्स था उससे उसने एक रैबिट को निकाल दिया, ठीक है। इट वेंट हॉपिंग, अब ये हॉपिंग क्या होता है, जैसे रैबिट को आप देखिएगा उछलते कूदते रहता है ऐसे, रैबिट कभी शांत नहीं रहेगा, कभी रुकेगा, थोड़ी देर के बाद फिर ऐसे उछलेगा कूदेगा, इसी को कहते हैं हॉपिंग। हॉपिंग का मतलब क्या होता है, उछलना कूदना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हॉपिंग अराउंड द स्टेज, और वो जो खरगोश उस वुडन बॉक्स से निकला वो स्टेज पे क्या कर रहा था भाई, तो उछल कूद करने लगा। It was soon put back into the box, और जल्दी ही उस खरगोश को, वो जो रैबिट था उसको फिर से उस बॉक्स में डाल दिया गया। एंड सेकंड्स लेटर, और कुछ ही सेकंड्स के बाद, ही पुल्ड आउट अ रैट, और उसी बॉक्स से फिर उसने क्या किया, जादूगर ने आपको एक चूहा निकाल दिया, सॉफ्ट वाइट, ठीक है, मतलब मुलायम सा था, वो जो घर में रखने वाला डोमेस्टिक चूहा होता है उस टाइप का, ठीक है। सॉफ्ट वाइट एंड स्क्वीकिंग, मतलब चूहा जो था वो भी अपना आवाज़ निकालना शुरू किया, ठीक है, मतलब वो भी अपनी एक्टिविटी करना शुरू किया, ठीक है। कौन, चूहा। तो पहले खरगोश निकला, उसके बाद चूहा निकला, दोनों अपनी एक्टिविटी शो कर रहे थे। कहाँ पे, मंच पे, स्टेज पे। The little ones seemed a little frightened by this, और कुछ लोग जो थे, कुछ छोटे छोटे जो बच्चे थे वो चूहे को देख के डर गए। वाइल द अदर्स क्लैप्ड, जबकि बाकी लोग क्या किए, क्लैप किए। क्लैप का मतलब क्या होता है भाई, तो क्लैप का मतलब होता है ताली बजाना, ठीक है। एंड चीयर्ड लाउडली, तो ताली बजाए और जोर जोर से चीयर करने लगे, चिल्लाने लगे, ठीक है। This was the grand finale, और ये क्या था, यही उसका ग्रैंड फिनाले था, सबसे बड़ा उसका फाइनल परफॉर्मेंस था। The children did not want it to end, बच्चे चाहते थे कि ये जो प्रोग्राम चल रहा था जादूगर का ये खत्म न हो। They shouted them a bright encore, देखिए एनकोर लिखा हुआ है, ब्राइट एनकोर। अब ये एनकोर क्या होता है, एनकोर का मीनिंग थोड़ी देर आगे पढ़िए, आपको यहीं पे दिखाई पड़ेगा, वंस मोर।
बच्चे चाहते थे कि जादूगर का ये प्रोग्राम समाप्त नहीं हो, इसलिए बच्चे चिल्ला रहे थे जोर जोर से। कैसे चिल्ला रहे थे भाई, क्या बोल रहे थे? वंस मोर, वंस मोर। मतलब एनकोर का मतलब क्या है? रिपीट, कंटिन्यू, इसको जारी रखिए और अगला दिखाइए और अगला दिखाइए, एक बार फिर से दिखाइए, कुछ और दिखाइए। मतलब एनकोर का मतलब क्या है? रिपीट होने से है, ठीक है, रिपीट होगा यहाँ पे। इस तरीके का एनकोर का मीनिंग निकलना चाहिए। इस तरीके के वर्ड से आपके पैसे से रिलेटेड सिनोनिम्स और एंटोनिम्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आगे भी हो सकता है कि इससे क्वेश्चन पूछा गया हो। आइए हम लोग देखते हैं। But Kim gave, but Kim gave smile. Kim ने क्या किया? स्माइल दिया एंड वैनिश। वैनिश क्या होता है भाई? डिसअपियर। वैनिश का मतलब क्या होता है? डिसअपियर, गायब हो जाना वहां से, ठीक है, फ्रॉम द सीन. जो किम नाम का जो जादूगर था, किम राठौर नाम का जो जादूगर था, अब ये जो जादूगर था, बच्चे जब बार बार उसको और डिमांड कर रहे थे कि और जादू दिखाओ और जादू दिखाओ, तो किम क्या किया, एक छोटा सा स्माइल दिया और स्टेज से गायब हो गया, ठीक है। The children were left searching here and there for him. बच्चे जो थे उसको यहाँ वहाँ चारों तरफ ढूंढ रहे थे, खोज रहे थे। Then they walked out excitedly recounting what they had seen and how wonderful it was. और अक्सर यही होता है कि हम सब लोग जब ऐसा प्रोग्राम देख के बाहर निकलते हैं या कोई मूवी देख के बाहर निकलते हैं तो कई इंपॉर्टेंट घटनाओं को हम लोग काउंट करते रहते हैं। जैसे मैजिक वाला कोई प्रोग्राम हो तो वहाँ से जब हम लोग बाहर निकलते हैं तो हम लोग काउंट करते हैं, मुझे तो ये वाला अच्छा लगा, उसके बाद ये वाला अच्छा लगा, मतलब मुझे जो प्रोग्राम अच्छे लगे उसके पूरे के पूरे सीरीज में ये तीन चार प्रोग्राम हमको बहुत ही अच्छे लगे, हालांकि ओवरऑल उसका परफॉर्मेंस बढ़िया था। इसी तरीके की बात हम लोग करते हैं और ऐसे ही ये बच्चे भी करते हुए बाहर की तरफ निकल रहे थे। One of the boys Ravi, एक लड़का जो था उनमें से एक लड़का जिसका नाम था रवि, डिक्लेयर्ड लाउडली, वो जोर से चिल्लाया, घोषणा किया। क्या किया भाई? It was the best magic show of the century. अब सेंचुरी क्या होता है भाई? तो सौ साल का जो पीरियड होता है इसको हम लोग क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं सेंचुरी, ठीक है। चलिए अब इसके आगे चलते हैं। पैसेज को पढ़ने के बाद अब इनसे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन को बनाना शुरू करें। ये देखिए, व्हाट डज एनकोर मीनिंग। अब एनकर का मीनिंग क्या होता है भाई? हमने क्या बताया था? रिपीट होने से संबंधित, दोहराने से संबंधित है। ये नेवर मतलब कभी नहीं, नाउ का मतलब अभी, ट्राई का मतलब कोशिश करना, वंस मोर मतलब एक बार फिर, ये रिपीट करने से संबंधित है। तो इसका मीनिंग क्या हो गया? इसका मीनिंग हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चले। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? तो हमारा अगला क्वेश्चन है, हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, what did Kim do in the end. Kim ने अंत में क्या किया? किम ने अंत में क्या किया भाई? Performed the act once again, एक बार फिर से एक्ट को दोहराया, ये नहीं होगा। सैट डाउन, बैठ गया। नेवर परफॉर्म्ड द ट्रिक, कभी भी ट्रिक को परफॉर्म नहीं किया। स्माइल्ड एंड डिसअपियर्ड, तो ये हो गया मेरा आंसर।
ऑप्शन नंबर फोर। नेक्स्ट, यहाँ से आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, what does century denote. Century क्या डिनोट करता है भाई? पीरियड ऑफ हंड्रेड ईयर्स। आ जाइए ढूंढ ले। A period of one year, a period of hundred years, ये हो गया answer. Period of fifty years, period of ten years, ये सारे कैंसिल हो गए। मेरा करेक्ट आंसर बना option number two, correct answer बना ऑप्शन नंबर टू। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन क्या है, what is the magician's name. Magician का नाम क्या था भाई? एमजी विद्यालय नाम था क्या? ये तो स्कूल का नाम था जिस स्कूल के बच्चे एंजॉय कर रहे थे। ये किरण राठौर नहीं था, ये क्या था? उसका नाम था किम राठौर। क्या नाम था? उसका नाम था किम राठौर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the meaning of captivated. Captivated क्या है भाई? मंत्र मुग्ध हो जाना, मंत्र मुग्ध हो जाना, तल्लीन हो जाना, खो जाना, ऐसा वाला मीनिंग। एस्टोनिश का मतलब होता है आश्चर्यचकित होना, ये होगा नहीं। एंगर्ड मतलब गुस्सा करना, ऑनर्ड का मतलब सम्मानित। अरेस्टेड, अरेस्ट का दो मीनिंग होता है, अरेस्ट का दो मीनिंग होता है। हम यदि आपके माइंड को अरेस्ट कर लिए, मतलब आप हमारे द्वारा किए गए काम से मंत्रमुग्ध हो गए। और अरेस्ट करना, जैसे पुलिस किसी क्रिमिनल को, किसी अपराधी को अरेस्ट करती है, हथकड़ी पहनाती है, बात समझ में आई। तो यहाँ पे अरेस्ट का दूसरा मीनिंग यूज किया गया, मंत्रमुग्ध होना, खो जाना, तल्लीन होना, इस सेंस में। इसलिए इस क्वेश्चन का, इस कैप्टिवेटेड का हमारा आंसर बनेगा अरेस्टेड। नेक्स्ट चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, what is the meaning of spontaneous. Spontaneous क्या होता है भाई? स्पॉन्टेनियस होता है तुरंत बिना किसी देरी के, तुरंत बिना किसी देरी के। आ जाइए ढूंढे। हैपनिंग सडनली ये हो सकता है, कंटिन्यूअस मतलब नहीं है, नेवर मतलब है नहीं, ऑलवेज है नहीं, तो मेरा आंसर बना ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट आगे बढ़ते चलते हैं अगले क्वेश्चन में, what is the meaning of wand. याद कीजिए हमने आपको बताया मैजिक वैंड का मतलब क्या होता है, जादू की छड़ी जो मैजिशियन के हाथ में होता है। तो वैंड क्या होता है, छड़ी। आ जाइए स्टिक, हाँ ये हो सकता है, बॉक्स नहीं होगा, हैट नहीं होगा, क्लॉथ नहीं होगा। आंसर बना ऑप्शन नंबर वन। अब अगले और आखिरी क्वेश्चन की तरफ हम लोग चले। What is the meaning of hopping. Hopping क्या था भाई? हॉपिंग का यूज किया गया था रैपिड के लिए, और रैबिट क्या करता है, उछल कूद करता है, यही हम आपको बताए थे। आ जाइए ढूंढे। रनिंग मतलब दौड़ना, सिंगिंग मतलब गाना, स्टैंडिंग मतलब खड़ा होना, जंपिंग का मतलब उछल कूद करना। तो रैबिट क्या करता है, जंपिंग करता है। आंसर बना ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है दोस्तों, तो आज के अपने इस वीडियो सेशन को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। इसके आगे की और चीज़ों को देखने के लिए आप बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल Competition Community पे। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करें, ताकि आपके समान और भी जो भी बच्चे हों, जो भी बच्चे cg tet के एग्जाम में अपीयर होना चाहते हों या हो रहे हों, उनकी थोड़ी बहुत मदद हम लोग कर सके। तो इसी के साथ हम आज के अपने इस वीडियो को यहीं पे विराम देते हैं। मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।